बच्चो कैसे हो आप हसते हो ना हसते रहू और मेरे साथ हो मोर करते रहू So, today we are going to learn about how to write capital C C for cat, देखो यह मैंने cat का face निकला है आज हम capital C लिखने वाले हैं देखो 4 line की notebook में हम capital letters लिखते है 1, 2, 3, 4 notebook में 4 line होती है लेकिन हम 3 line में ही capital letters लिखते है capital C देखो यह 1, 2, 3 line में आप circle ड्रॉ करके यह होता है हमारा capital C C for cat आपके पास cat है cat and a आपको पता है cat cat and a billy हमारे घर में भी एक billy है जिसका color fight है और उसका नम रानी है आपके घर में billy है billy को इंगलिश में cat कहते है C for cat आज हम capital C सीख रहे हैं capital C 3 line में ड्रॉ करते हैं देखो 1, 2, 3 इसी तरह से capital C ड्रॉ करना देखो C for cow cow हमें दूद देती है दूद पिना सेहत के लिए अच्चा होता है आप अच्चे पैरे बच्चे होना तो रोज दूद पिना पिऊंगे ना promise करो मुझे आप रोज दूद पियेंगे रोएंगे नहीं दूद पिते समय चलो देखो 1, 2, 3 capital letter सिर्फ दे लाइन में ड्रॉ करते है C for cake आपको पसंद है cake मुझे पता है आप सभी को cake बहुत पसंद है आप आपके बड़े पर आपके मम्मी पापा cake लाते होंगे ना मुझे तो रेडविल वेट cake पसंद है आपको कौन सा पसंद है आपको शायद chocolate cake पसंद होगा क्योंकि आपके जैसे पैरे बच्चे तो chocolate ही खते है देखो C for cake और C for chocolate भी होता है तो ये हो गई हमारी 3 line देखो 1, 2, 3 ये मत भूलना capital letter सिर्फ 3 line में राइट करते है देखो 1, 2, 3 और आप भी अपनी notebook और pencil निकलो और मेरे साथ लिको capital C C for car आपको कार पसंद है आपको कौन से color की कार पसंद है आपको black color की कार पसंद है चलो मुझे white color की कार पसंद है C for car बच्चो देहन देकर लिखना पहले line count करना 1, 2, 3, 4 notebook में कितनी line होती है 4 और हम capital letter कितनी line में राइट करते है 3 देखो 1, 2, 3 C for cap आपको पता है न cap जो हम जब दूप में जाते है न वो cap पे इनते है C for cap जब आप दूप में जाओगे न cap पहिन कर जाना देखो C for cap आप भी मेरे साथ आच्ची तरसे दिखो और fast fast लिको आच्चे पैरे बच्चे हैं न आप तो आप अच्छा आच्ची तरसे capital C write करो और आप अपनी मम्मा को दिखाओ देखो line के उपर भी नहीं आना चाहिए line के नीचे भी नहीं आना चाहिए चलो अच्चे पैरे बच्चो अच्ची तरसे मेरे साथ लिखो capital C C for color आपको कौन सा color पसंद है मुझे तो red color पसंद है आपको कौन सा color पसंद है pink, yellow, five, black उस में से जो भी color पसंद है उस crayons से आप capital C अपने notebook में लिखो crayons नहीं होगे तो आप sketch pen से भी लिख सकते हो C for cap C for crayons crayons होगे ना आपके सभी के पास six color के होते हैं, twelve color के होते हैं crayons से picture draw करना अपने घर की all पे crayons से लिख कर all खराब मत करना अच्चे बच्चे हैं ना अच्चे बच्चे जादा तर अच्चे ही काम करते हैं C for crayons देखो एक line में कितने सी होगे one, two, three, four, five, six आप भी draw करो, चरो, अपनी मम्मी को दिखाओ और मैं ये पहले ढहन देखकर देखो, मैं कैसे राइट करती हूँ सी रेड लाइन है, blue line और इस blue line तक हप सरकल ड्रॉ करते हैं तो ये होगा अपना capital C C for cow C for camel C for cabbage आपको पसंद है cabbage की सबजी? मुझे भी बहुत पसंद है C for cat आपके cat का कलर कौम सा है? आपके पास कोई बिल्ली है? होगी तो उसका नाम बताओगे मुझे हमारी बिल्ली का नाम दो रानी है और उसका कलर fight fight है, सफेद कलर है मुझे तो वो बहुत पसंद है आपको भी आपकी बिल्ली बहुत पसंद होगी ना? C for cow cow हमें दूद देती है दूद भी सहत के लिए अच्चा होता है बच्चों रोज दूद पीना अच्चे बच्चे हो ना? रोज दूद पीना और अपने मम्मा की बात सुनना आपको पता है? मैंने फेले वीडियो में आपको capital A सिखाया था फिर आमने capital B का homework किया था आज हमने capital C का homework किया है आप भी रोज homework करना और हमारे homework चैनल को subscribe और like करना मत बोलना और हमेशा हसते रहना और मेरे सर homework करते रहना चलो, बाई बाई, गुड़ बाई